Please subscribe and press bell icon for more videos.
Welcome students, my extra class में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है rounding off numbers. So video शुरू होने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलो स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा ये टॉपिक है। देखो राउंडिंग ऑफ में आज हम करेंगे rounding off numbers to nearest ten. Nearest ten वाला करेंगे आज हम, numbers to the nearest ten. ठीक है, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग समझाऊंगी मैं ये आपको, ठीक है, तो बेटर समझ आएगा। देखो कोई मान लो हमारे पास एक क्वेश्चन है forty five, forty three and sixty nine ले लो, चलो ठीक है। ये मैं तीन क्वेश्चन लेके चल रही हूँ, ठीक है। इन तीनों क्वेश्चन में मैं आपको ये समझा दूंगी कि आप इसको कैसे करोगे nearest 10, ठीक है। देखो कभी भी हमने जब राउंड rounding off करना है किसी भी नंबर को, चाहे आप 10 कर रहे हो, नियरेस्ट 100 कर रहे हो, कोई भी, ठीक है, तो हमारे पास एक रूल होता है, ठीक है, जो हर एक राउंड ऑफ में हमारा चलता है, ठीक है। क्या है, सबसे पहले प्लेसेस चेंज हो जाती है इनमें, ठीक है, नियरेस्ट के अकॉर्डिंग कि आप कौन सा nearest 10 कर रहे हो, 100 कर रहे हो, 1000 कर रहे हो, कोई भी कर रहे हो, उसमें सिर्फ प्लेसेस चेंज होती है। रूल है जो हमारा वो एक ही है, सेम ही है, ठीक है। क्या रूल है, देखो हमारे पास है कोई भी डिजिट है, ठीक है। अब देखो इसमें लेके चलो, ये nearest 10 कर रहे हैं तो पहले इसके ऊपर क्वेश्चन है ना जो हमारा, हम उसके ऊपर प्लेसेस लिख लेंगे, ठीक है। ये वंस प्लेस है, यहाँ से स्टार्ट करते हैं, ठीक है, और ये है टेंस प्लेस। राउंडिंग करना है आपने, इसको nearest 10 करना है, तो आपने ये याद रखना है कि जो आपको राउंड ऑफ करने को बोला है ना, आपकी प्लेस है ना वो, वो चेंज होगी, ठीक है, वो नंबर चेंज होगा हमारा, ठीक है। करना क्या है, देखो जो राउंड ऑफ करने को बोला होगा, जो 10 बोला है तो उसको मैंने पहले राउंड कर लिया, ठीक है, ऐसे आपको याद रह जाएगा, ठीक है। क्या करना है, हमने चेक करनी है वंस प्लेस अब, ठीक है। अगर हम, हम nearest 10 कर रहे हैं तो चेक होगी हमारी वंस प्लेस, वंस प्लेस के अकॉर्डिंग ही हम चेंज करेंगे, ठीक है। देखो इसमें क्या करना है, ठीक है, देखो वंस प्लेस है, अगर हमारी 5 से छोटी हो, मतलब कि 5 से छोटा कौन हो सकता है, 4 हो गया, 3 हो गया, 2 हो गया या 1 हो गया, ठीक है। 5 से छोटी 0 भी होती है वैसे, ठीक है। 5 से छोटा नंबर अगर, क्योंकि अगर 0 होगी फिर तो वो 10 में आ ही जाएगा, ठीक है। तो ये 0 को आप ना ही लेके चलो, 1 तक ले लो, ठीक है। 5 से छोटे डिजिट्स हो गए 4 3 2 1, एक रूल ये है, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग पता लग जाएगा आपको। और दूसरा है, अगर 5 से बड़ा हो, ठीक है। पहला है फाइव से छोटे वंस प्लेस, फाइव से बड़ा मतलब कि सिक्स सेवन एट नाइन, और लास्ट है या फिर हो फाइव, ठीक है। पहले में है फाइव से छोटा और दूसरे में है फाइव से बड़ा नंबर या फाइव, ठीक है। अब देखो चेंज कैसे होगा। देखो ये जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें हमारा क्या है, फाइव आ गया, ठीक है। nearest ten कर रहे हैं तो हमने चेक करना है वंस प्लेस अगर हमारी फाइव है, ठीक है, तो हमारा जो डिजिट है पहले वंस प्लेस हमारी हो जाएगी ज़ीरो, ठीक है। अगर फाइव हो और जा फाइव से बड़ा हो, इन दोनों केसेस में हमारा क्वेश्चन सेम हो जाता है, ठीक है। वंस प्लेस अगर हमारी फाइव हो या फाइव से बड़ी हो तो पहले तो हम वंस प्लेस ज़ीरो कर देते हैं, ठीक है। तो आगे वाली जो टेंस प्लेस होगी हम इसमें एक वन ऐड कर देंगे, ठीक है, एक ऐड कर देंगे। ये जो फोर है, ठीक है, इसमें एक प्लस किया हमारा, एक बढ़ गया तो आ गया फाइव, ठीक है। तो ये फोर्टी फाइव का राउंड ऑफ हो गया फिफ्टी, ठीक है, क्लियर हो गया। अब ये क्वेश्चन लेके चलो, इसको बाद में करते हैं, पहले ये देखो सिक्सटी नाइन। अब मैंने आपको पहले ही बताया है अगर हमारी वंस प्लेस है जो nearest ten में फाइव हो या फाइव से बड़ी हो, ठीक है, तो हम क्या करते हैं वंस प्लेस को ज़ीरो कर देते हैं पहले, और आगे वाले में क्या हो जाएगा, एक ऐड हो जाएगा, मतलब कि सिक्स में एक प्लस कर देंगे हम, तो इसका राउंड ऑफ आ गया सेवेंटी, ठीक है। और ये जो केस है इसमें देखो सेंटर वाला जो क्वेश्चन है इसमें क्या होगा, ठीक है, अगर हमारे पास चेक तो हम इसमें ही वंस प्लेस ही करेंगे, ठीक है। देखो अगर हम, मैंने पहली बार आप पहले इसमें आपको बताया कि अगर हमारी जो वंस प्लेस है वो फाइव से छोटी आ जाए तो हमने क्या करना है, कुछ नहीं करना है, लगेगी ज़ीरो इसकी जगह भी, चाहे फाइव हो, फाइव से बड़ी हो या फाइव से छोटी हो, ठीक है। वंस प्लेस हमेशा ज़ीरो हो जाएगी और चेंज आएगा आगे वाले में। इस केस में क्या होगा, इस केस में कोई चेंज नहीं आएगा, क्योंकि अगर हमारा रूल के अकॉर्डिंग अगर फाइव से डिजिट हमारा छोटा आ जाता है तो आगे वाला जो डिजिट है वो एज it is आ जाएगा, मतलब कि फोर यहाँ पे आ जाएगा ऐसे ही, तो इसका राउंड ऑफ हो गया फोर्टी, ठीक है। I hope आपको क्लियर हो गया हो, ठीक है। अब देखो हम लेके चलते हैं, ये तो टू डिजिट्स वाले क्वेश्चन है, ठीक है। अगर हमारे पास डिजिट्स बढ़ जाएंगे तो हम इसमें क्या करेंगे, ठीक है। देखो कुछ भी है, चाहे डिजिट हमारे तीन हो, चार हो, पाँच हो, छः हो, सात हो, जितने मर्जी हो, चेंज जो nearest ten में हमारे लास्ट टू में ही चेंज आएगा, आगे वालों में कोई चेंज नहीं आएगा, ठीक है। ये बात आपने याद रखनी है कि चाहे जितने मर्जी डिजिट्स लगे हों आपके आगे, मैं एक क्वेश्चन करके आपको बता भी देती हूँ, ठीक है। ये फाइव डिजिट्स वाला क्वेश्चन ले लो, चाहे थ्री वाला हो, चाहे फोर फाइव सिक्स सेवन, जितने मर्जी डिजिट्स हो जाएं, nearest ten में हमारा जो चेंज है वो लास्ट टू डिजिट्स में ही आएगा, ठीक है? इस बात का आपने ध्यान रखना है, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं, आगे वालों में भी चेंज कर देते हैं। अगर हमारे पास ये जो टू होंगे वो तो इनमें उनको याद रह जाता है, ठीक है? बट अगर ये आगे वाले डिजिट्स अगर इंक्रीज हो जाते हैं तो बच्चे क्या है, इनमें भी चेंज कर देते हैं, ज़ीरोज़ लगा देते हैं, ठीक है? मोस्टली ऐसा होता है, ठीक है? तो इसलिए मैं बता रही हूँ, nearest 10 कर रहे हो तो कुछ नहीं करना है, पहले की तरह <clears throat> 10 कर रहे हो तो 10 तक ही प्लेसेस लिख लो, जहाँ तक आपको राउंड ऑफ बोला गया होगा आप उतनी ही प्लेसेस लिख दो। वंस टेंस आगे वाले लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारा आगे वाले जो डिजिट्स है उनमें कोई चेंज नहीं आएगा, ठीक है। देखो हमारी वंस प्लेस है, मैंने आपको पहले भी बताया था कि अगर वंस रूल क्या है, अगर वंस प्लेस 5 हो या 5 से बड़ी हो तो हमारा आगे वाला डिजिट टेंस प्लेस चेंज हो जाएगा, अगर 5 से छोटा है तो उसमें चेंज नहीं होता है, ठीक है। एक ही याद रख लो, 5 से छोटा होता है तो कोई चेंज नहीं होता है, 5 हो या 5 से बड़ा हो तो आगे वाली जो प्लेस है वो चेंज हो जाती है, ठीक है। तो ये आ गया 5, ये क्या है 5 आ गया। अब 5 हो या 5 से बड़ा हो तो चेंज हो जाता है, पहले इसकी जगह वंस प्लेस 0 कर देनी है। एक चीज़ सेम है इनमें, 5 हो, 5 से बड़ा हो, 5 से छोटा हो, ये जो प्लेस आपने जिस पे देख रहे हो ना चेक करके कि आगे वाली चेंज होगी या नहीं, वो तो ज़ीरो होगी ही हमेशा, ठीक है, चाहे छोटा है चाहे बड़ा है चाहे नहीं है बड़ा, ठीक है, ये तो ज़ीरो होगी ही। तो आगे वाला ये 5 आ गया, अब रूल के अकॉर्डिंग ये टेंस प्लेस हमारी चेंज हो जाएगी, मतलब कि एक बढ़ जाएगा 4 में सिर्फ, ठीक है, 4 में एक बढ़ गया, टेंस प्लेस होगी हमारी 5, 4 में एक ऐड किया, 4 प्लस 1 5, ठीक है। ये आगे वालों में आपने कोई चेंज नहीं करना, ठीक है, हमने इसको 10 राउंड ऑफ करना है तो ये आगे वाले एज इट इज़ आ जाएंगे, इनमें कोई चेंज नहीं होगा हमारा, ठीक है, चेंज हो गए सिर्फ लास्ट वाले 2, ठीक है। तो एक और क्वेश्चन ले लो, ईजिली आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा जी, ठीक है, ये लो, ठीक है। इसमें क्या है देख लो, मैं इतने बड़े डिजिट्स वाला आपको राउंड ऑफ बता देती हूँ। 10 कर रहे हो, सिर्फ सिर्फ 2 प्लेसेस लिखनी है, nearest 10 कर रहे हैं ना हम, आगे वाले लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको। ये लास्ट डिजिट चेक कर लो, ठीक है। टेंस राउंड ऑफ करना है तो इसके एग्जैक्ट पीछे वाली प्लेस चेक करेंगे हम, ठीक है। ये आ गया 2, 2 क्या हो गया, 5 से छोटा हो गया है, हमने क्या करना है, वंस प्लेस 0 होगी ही, चाहे बड़ा है होता है, चाहे 5 होता है, चाहे छोटा होता है। वंस प्लेस पहले 0 कर दी, अब 2 है, 5 से छोटा हो गया तो आगे वाले में कोई ऐड हम नहीं करेंगे, 8 का 8 ही यहाँ पे आ जाएगा। तो आगे वाले डिजिट्स जैसे हैं उनको एज इट इज़ आप ऐसे उतार दो, ठीक है। तो ये था हमारा rounding off to the nearest 10। I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गया हो। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो इससे रिलेटेड तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो। Please like and share my video and please subscribe my channel. Thank you for watching.